भाइयों बहनों, आज का दिन अपने पुरखों और पितरों का याद करने का, ये पंद्रह दिन का अश्वनी मास का पितृपक्ष का जो महीना होता है, इसमें लोग बहुत सारे प्रकार के अपने व्यक्तिगत कार्यक्रम भूल करके ना हजामत बनाना और ना पान खाना, ना नए कपड़े सिलना, ना नए कुछ काम शुरू करना, इतने व्यस्त हो जाते थे अपने पुरखों और पितरों की सेवा ससुता में। और निश्चित मानिए, यदि हम आटे के पिंड का ही और पानी का ही तर्पण मान लेते हैं और कर्मकांड को ही पितरों की शांति मान लेते हैं, तब तो हम निश्चित अपनी श्रद्धा के साथ श्राद्ध की शक्तियों के साथ भूल कर रहे हैं। श्राद्ध का मतलब ही होता है जो कार्य श्रद्धा सहित किया जाए, जिसमें हमें श्रद्धा नहीं है उस काम को करके भी हम वो हासिल नहीं कर सकते हैं। भाइयों बहनों, हम सब लोगों को अपने पुरखों और पितरों को श्रद्धा देना है, वह हमें शक्ति देंगे। आज हमारे घरों में बूढ़े बुजुर्ग, माता पिता, दादा दादी, कुटुंबी स्वजन है, उनके पास बैठ करके एक पारिवारिक पूरा ऐसा वातावरण बनाने की आवश्यकता है जिनके साथ में हमने जन्म लिया, जिनके सहकार, सहयोग और प्यार ममत्व से ये बाल पौधा एक जीवन यात्रा के लक्ष्य की ओर आगे बढ़ता है। आज वही परिवार के माता पिता कपड़े, रोटी, नाश्ते, भोजन के लिए तरसते हैं और हम श्राद्ध पक्ष में पितरों को तो जिमा देते हैं, लेकिन जिंदे हमारे कुटुंबी स्वजन अपने परिवारजनों का प्यार और सानिध्य पाने के लिए तरसते रहते हैं। यही कारण है कि आज वृद्ध आश्रमों की जो लाइन लगी हुई है, वृद्ध आश्रमों की ओर जो बुजुर्गों का पलायन हो रहा है, कहीं हम श्राद्ध पक्ष में भूल ना करें। ये एक ढोंग होगा। हम कौवे कुत्तों को और विभिन्न प्रकार के कर्म कांड के माध्यम से अन्नदान, जलदान तो कर देते हैं, ये आपकी श्रद्धा है, लेकिन इसको जीवितों के प्रति ले जाना ही हमारा सबसे बड़ा पुरुषार्थ होगा और सबसे बड़ा एक सामायिक जीवन को सुव्यवस्थित करना ही श्राद्ध पक्ष होगा। इस श्राद्ध पक्ष में आप पंद्रह दिन और आने वाली नवरात्रि के नौ दिनों में एक विशेष रूप से अपने शरीर रूपी जीवन देवता को सुदृढ़ और स्वस्थ बनाने के लिए हम आपको एक तीन मिनट की अद्भुत क्रिया सिखाने जा रहे हैं। अपने शरीर को डिटॉक्सिक कैसे करें, इसके विजाती तत्वों को शरीर के उन कोषों से बाहर कैसे निकालें जो हमारी चय अपचय क्रिया में बाधक बने हुए हैं और रोग प्रतिरोधक शक्ति को घट करके आज तमाम प्रकार के रोगों का कहीं न कहीं मानव जीवन शिकार हो रहा है। आइए, स्वस्थ शरीर में ही स्वच्छ मन रहता है और स्वच्छ विचारों और स्वच्छ मन से ही सभ्य समाज की स्थापना होती है। हमारा ऋषि कहता है, यदि सभ्य समाज बनाना है तो सबसे पहले निरोगी काया को सदैव बनाए रखने के लिए तीन मिनट नित्य दीजिए, अंतिम सांस तक रोगों कष्टों से लड़ोगे। आइए इस क्रिया को करने से, जैसे आप बाहर तो नहा लेते हैं अच्छी साबुन से, अच्छे प्रकार से, लेकिन अंदर का स्नान पानी से और अंदर का स्नान प्राण से कैसे होता है। पहली क्रिया हम आपको आज के अद्भुत सिखा रहे हैं, जिसका नाम है अपने शरीर को प्राणमय शक्तियों के द्वारा शरीर की बहत्तर हजार नाड़ियों को, 340 जॉइंट को और 18 करोड़ रोमकूप कोशिकाओं को कैसे अपने पैर की उंगलियों से हाथ के पंजों तक और रीढ़ के 32 मणकों के द्वारा लीवर, किडनी, आंतों की, दिल, दिमाग की रीढ़ की हड्डी के द्वारा कैसे चयापचय क्रिया नियमित की जाती है। खाली पेट इसे सुबह शाम कर सकते हैं तीन मिनट के लिए। देखते हैं इस प्रकार से आपको करना है। दोनों पैरों पर बैठ गए हैं। पहली क्रिया अब हम प्रारंभ करेंगे। दोनों पैरों पर बैठने के बाद दोनों हाथों को ऐसा सीधा रखेंगे। दोनों हाथों को सीधा रखने के बाद धीरे से आपको यहाँ पर सांस लेना है और धीरे-धीरे इस तरीके से घुटने टिकाना है, सांस को छोड़ना है, घुटनों को पेट को दबा करके डुड्डी की ओर, नाभि की ओर खींचना है। एक सांस लिया, दो सांस छोड़ा। प्रत्येक क्रिया को पांच बार करेंगे इस प्रकार। दूसरी क्रिया को देखेंगे, ये दोनों हाथों को जो है इस प्रकार से रखेंगे उत्तर दक्षिण। अभी हमने पीछे रखे थे, अब देखेंगे इसको यहाँ लेना है लंबा गहरा सांस और मुंह से छोड़ना है।
अब देखेंगे दोनों हाथों को इस प्रकार से अपने नितंब की ओर उंगलियों को रखना है और फिर आपको दोनों नाक से सांस पीछे लेकर के और सांस को नाक से गहरी छोड़ना है। दोनों हाथों को इस प्रकार से आपको नाभि के पास रखना है और रिलैक्स होकर के कमर पीठ गर्दन सीधी। दोनों घुटनों को इस प्रकार से पहले बाईं ओर, ये चंद्र नाड़ी की शुद्धि करी, दूसरी ओर दाहिनी ओर सूर्य नाड़ी की शुद्धि। दोनों हाथ गोद में रख ले। सीधे नाक से सांस, बाएँ नाक से सांस, दोनों नाक से सांस आ रही जा रही महसूस करें। तीन बार ओम का नाद करें। ओ।
देवात्मा हिमालय से ऋषियुग्म महालय दिवस के अवसर पर अखंड दीपक सजल श्रद्धा प्रखर प्रज्ञा अखंड अग्नि के यज्ञ कुंड से दिव्य तेज के द्वारा हम सबको प्राण संचार युग सृजन के लिए आशीर्वाद दे रहे हैं। उन्होंने नमन वंदन करें, ऋषियों का, गुरुदेव माता जी का आशीर्वाद लें। चंद्रलोक से, पितृलोक से हमारे संपूर्ण पितृगण, दिवंगत नर नारियों का हमें आशीर्वाद मिल रहा है। हम पुरखों और पितरों को श्रद्धा सहित नमन करते हैं, उनकी मानसिक परिक्रमा करते हैं। चंद्रलोक और पितृलोक की संपूर्ण शक्तियाँ अपने वंशजों को शक्ति दे रहे हैं, चेतना दे रहे हैं, दिव्य अनुदान, वरदान, आशीर्वाद दे रहे हैं। उनके सपनों को, उनके संकल्पों को, उनके छोड़े गए धन साधन, अधूरे कार्यों को हम पूरा करें, यही उनके लिए सच्ची श्रद्धांजलि और श्राद्ध पक्ष में आप सबके पुरखों, पितरों की सद्गति, शांति की, कोरोना और इस महामारी से दिवंगत नर नारियों की आत्मा की सद्गति और शांति के लिए अखिल विश्व गायत्री परिवार मंगल प्रार्थना करता है। ओम शांति शांति शांति।